अगर आपके बालों के लिए राम बान उपाई आपको गंजेपन की जो शिकार हो चुके हैं वो भी समस्या दूर हो जाएगी और बालों की कोई भी समस्या आपके पास तक नहीं आ पाईगी बिना किसी देरी की जाल लेते हैं मैंने इन में किन चीजों का इस्तेमाल किया है और उसके क्या-क्या फायते हैं फ्रेंज आज मैं आपको बताऊंगी प्याज का तेल जी हाँ अगर आपको मेरे प्याज की रेमेडी बताई जाए बहुत जाए आपको वीडियोस मिलती हैं सुनने में कि प्याज को कट करिए उसको और रस निकालियो बालों में लगाईए जो हम एक दो दिन तो फॉलो करत हैं वहाँ पर हमारे बाल दुबारा आने शुरू हो जाते हैं साथ में हमारे बाल घने लंबे भी होने शुरू हो जाते हैं क्योंकि सल्प पर हमारे बालों में जान डाल देता है हमारे स्कैल्प के लिए हमारे बालों के लिए बहुत ही उपयोगी है कारगर माना गया है आपके बालों को लंबा, घना और मजबूत बनाने में आपके बाल शाइनी हो जाते हैं अगर आप कलाउंजी का इस्तमाल करेंगे ये तेल का इस्तमाल करना जितना ही असान है उतना ही उप्योगी है आपके बालों के लिए एक सब्ता में अगर आप इसका इस्तमाल दो या तीन बार करेंगे तो आपको खुद फरक आपकी नजर के सामने होगा तो चलिए जान लेते हैं इसकी बनाने की विधी, इसको बनाना कैसे है हमें एक प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है उसके बाद एक बरतन में हमें सरसो का तेल, अपनी बालों की लिंद के एकॉर्डिंग या थोड़ा से जादा हम इसको स्टोर भी कर सकते हैं काज की शीशे में हम इसको उसके एकॉर्डिंग लेंगे कि पूरा हफता हमें जितना लेना है तो पूरे हफते के लिए आप दो प्याज काट लीजे छोटे-छोटे टुकडों में जैसा मुझे देख पा रहे हैं उसके बाद आपने क्या करना है थोड़ा सा सरसो का तेल हलकी सेख पर, हलकी आज पर गैस पर रख देना है जब तेल गरम हो जाए तो उसमें आपने प्याज डाल देने है उनको हलका भून लेना है, फ्राइ करना है जब वो ब्राउन कलर के हो जाए तब आपको गैस बंद कर देनी है और उसमें दो चमच कलॉन जी के डाल देने है एक बात का ध्यान रखेगा फ्रेंड्स कि प्याज हलके ब्राउन हो, जादा अगर काले कर दिये तो उसका फाइदा नहीं होगा ये चीज़ जरूर ध्यान रखेगा क्योंकि उसकी गुन उसमें नहीं आपाएंगे ऐसा करने के बात आपको क्या करना है कलॉन जी दो चमच जब आपने उसमें आट कर ली, उनको हलके सेख पर सेखते रहना है कुछ समय तक यानि गैस पर रखे रखना है आपको चलाते रहना है उसको जो वो अच्छे से कलॉंजी का असर उन सब तेल में चला जाए और प्याज का असर चला जाए हाडली 5 मिन तक आप उसको ऐसे ही चलाएए उसके बाद उसको गैंस बंद करके गैंस से उतार लीजे और ठंडा होकर आप किसी शीशी में काच की शीशी में स्टोर कर लीजे चान कर अगर आप इस तेल का इस्तमाल हफते में दो से या तीन बार करेंगे तो उसका रिजल्ट आपकी आँखों के सामने होगा जहां से आपके बाल जढ़ चुके हैं वहां आने शुरू हो जाएंगे साथ में आपके बाल पहले से कहीं ज़्यादा शाइनी लंबे और घने होने शुरू हो जाएंगे चमकदार हो जाएंगे साथ में सीधे होने भी शुरू हो जाएंगे एक बहुत बड़ी समस्य हो जाती है जूओं की छोटे बच्चे जब स्कूल जाते हैं उनके जूओं की प्रॉब्लम हो जाती है या बड़े भी अगर हम होते हैं तो जब हम दूसरों के कॉंटाक्ट में रहते हैं इसका इस्तमाल हमें रात में करना है रात को आप ये तेल अच्छे से अपने जड़ों से लेकर अपने बालों की लेंट तक लगा लीजे और सुभा कोई भी नॉर्मल शांपू से हर्बल शांपू से आप धो लीजे आप देखेंगे कि आपके बालों की चमक उनका लंबा, घना और बालों का जणना एकदम डुख जाएगा ये आपके बालों में 70% का फायदा देगा आप आप सोच रहे होंगी कि मैंने आपको 100% का वादा किया था और आप 70% क्यों बता रही हूँ? बिल्कुल वादा किया था क्योंकि 30-40% हमारे बालों में हमारी डाइट बहुत इंपोर्टन है अगर आप अच्छी लेंगे, ग्रीन सालेट, फूड्स अगर आप जाधा खाएंगे, अच्छी हेल्दी डाइट लेंगे तो आपके बाल वैसे भी नहीं जड़ेंगे हेल्दी डाइट लेना बहुत इंपोर्टन है आप रेमिडी कोई भी इस्तमाल करें वो तभी वर्क करेगी, जब आप एक अच्छी डाइट भी लेंगे तो इस चीज का ज़रूर धियान रखेगा तली भुनी बाहर की चीज़े मत खाईएगा अगर आप अच्छी स्किन और बाल चाहते हैं ऐसी ही वीडियो में आपके लिए और लाती रहूँगी आपको मेरा वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स कमेंट करके बताना मत भूलेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई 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 टेक क्यर